सर्वोच नयायले ने जहरकंड सरकार से निर्मरीजदय संस्था द्वारा बच्चों की बिक्रीग पर मांगी रिपोर्ट NCPCR की दर्जाजी का 2022-2020 पर मुख्य नयायधीस की कंपीट ने दिया डिरेक्शन जारकन की राजधानी राची के निर्मरिज़ा संस्था द्वारा बच्चों को बेचने के मामले पर सर्वोच नयाले ने रिपोर्ट मांगी है मुख्य नायदिस अर्विंद बोबडे, न्यायमूर्ती, बियार गवाई और जस्टिस सूरेकांथ की पीठ ने रिट पिटीशन सिविल 222 और 2020 की सुनवाई करते हुए यह आदेश दिया है राश्ट्रे बाल अधिकार संडरक्षन आयोग की ओर से दायर याचिका में बच्चों की बिकरी को लेकर जारकन सरकार, मुख्य सचीव और अन्य को वादी बनाया गया था इसमें अरुनाचल प्रदेश के मुख्य सचीव को भी पाटी बनाया गया था मामले की सुनवाई के करम में अदालत ने अबोध बच्चों की बिकरी को समवेदन सील मामला बताया है जिरह में यह बताया गया है कि Missionaries of Charities से जुड़े निर्मल हिर्दय संस्था की तरफ से 250 से अधिक बच्चों को बेचा गया था यह मामला काफी जोर सोर से उठा था पर जिला प्रशाशन और ततकालीन सरकार की तरफ से इस सिलसले में कोई करवाई नहीं की गई क्या था मामला इस प्रकरण में राची स्थित निर्मल हिज़ाय आस्रम से बच्चों की बिकरी प्रकरण मामले की जात CID को सौंपी गई थी 2018 की जुलाईक महिने में बच्चा बिकरी प्रकरण सामने आने के बाद कोटवाली थाने में प्रात्मी की दर्श कराई गई थी बाद में यह मामला CID को ट्रांसफर किया गया था बता दें की मामले में सिश्टर कांसलिया और सफाई कर्मी अनिमा इंदवार को जेल भेजा गया था मामले में एक एक कर पुलीस ने पांच बच्चों को बरामत भी किया था CWC अध्यक्ष ने दर्श कराई थी FIR बच्चे की बिगरी का मामला सामने आने के बाद CWC अध्यक्ष रूपा कुमारी ने बीते 3 जुलाई 2018 को कोत्वाली थाना इस्तित A.H.T.U. थाना में FIR दर्श कराई थी इसमें निर्मर हिदय की संचालिका, सिस्टर कांसलिया, बच्चे को बेचने वाली अनीमा इंदवार, बच्चे की खरीदार सुनभद्र उत्कर प्रदेश जिले के उबरिया निवासी, सौरव अगरवाल और उनकी पतनी पृती अगरवाल, सर अस्पताल की गाड़ मंजू, मुरबादी के हरियर सिंग रोड निवासी देबधारी देवी, उनके पती ओमेंद्र सिंग, सिम्डेगा के दमपती स्याल्या तिर्की, उसके पती सहीद, 12 को आरो पी बनाये गया था, लाइव जारकन ब्रिकिंग के लिए ब्यूरो की रिपोर्ट